हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम एक कविता पढ़ेंगे छबीली। छबीली कौन थी बच्चों? आपने रानी लक्ष्मीबाई का नाम तो सुना होगा ना, जो देश की, हमारे भारत देश की बहुत ही वीरांगना थी, जो कि जिन्होंने अपनी साहस और देशभक्ति से हमारे देश को बहुत अपना बलिदान दिया है, हमारे देश को बचाने के लिए बहुत कुछ किया है। तो बच्चों, देश से ऊपर कुछ भी नहीं होता। यहाँ पर रानी लक्ष्मीबाई ने हमें अपने कर्मों से ये दिखाया है। तो रानी लक्ष्मीबाई का ही नाम छबीली था। यहाँ पर इस कविता में हमें रानी लक्ष्मीबाई के ही बारे में चीज़ें बताई गई हैं। तो आइए अब हम इस कविता को पढ़ना शुरू करते हैं। आओ सुनाए तुमको एक कहानी, लक्ष्मीबाई नाम था जिसका, झांसी की थी रानी, तांबे भागीरथी की बेटी, गंगाधर राव की वो पटरानी, खूब लड़ी देश की खातिर, ऐसी थी वो मर्दानी। इन पंक्तियों में बच्चों कवि यहाँ पर कह रहा है कि इस कविता में हम तुम्हें एक ऐसी वीरांगना की कहानी सुनाते हैं, एक वीर महिला की कहानी सुनाते हैं जिनका नाम लक्ष्मीबाई था और वो झांसी की रानी थी और वो तांबे की भा, तांबे भागीरथी की बेटी थी। उनके पिताजी का नाम तांबे भागीरथी था और गंगाधर राव की वो पत्नी थी। खूब लड़ी देश की खातिर, ऐसी थी वो मर्दानी। कि वो जो लक्ष्मीबाई थी वीरांगना, वो हमारे देश की रक्षा के लिए उन्होंने बहुत लड़ाई की, बहुत ही अदम्य साहस के साथ उन्होंने लड़ाई की। वो मर्दों जैसे लड़ाई लड़ती थी, मतलब जिस तरह से कोई महापुरुष लड़ाई लड़ता है उसी तरह से वो लड़ाई करी लड़ी। पीठ पर बांध दामोदर को, मुंह में थाम लगाम घोड़े की, किए दांत खट्टे अंग्रेजों के, आज़ादी की थी वो दीवानी। इन पंक्तियों में कवि कह रहे हैं कि दामोदर रानी लक्ष्मीबाई के बेटे का नाम था, कि जब लड़ाई युद्ध शुरू हो गया, अपने देश को बचाने के लिए उन्हें और कोई नहीं मिला, तो उन्होंने अपने पुत्र को, दामोदर को अपनी कमर पर बांधकर, घोड़े पर सवार होकर, घोड़े की लगाम मुंह में देकर, घोड़े पर उन्होंने लड़ाई की दुश्मनों के साथ और अंग्रेजों के दांत खट्टे कर दिए, मतलब अंग्रेजों को हरा दिया मुकाबले में। इस तरह से वो, क्योंकि उन्हें आज़ादी, अपने देश को आज़ाद कराने का वो जुनून था, वो इतना दीवानापन था कि किसी भी हद तक जा सकती थी। तो इस तरह से यहाँ पर रानी लक्ष्मीबाई के अदम्य साहस को दिखाया गया है कि वो किस तरह से हिम्मत नहीं हारती थी और अपने देश के लिए देशभक्ति की भावना उनमें किस कदर थी कि जब कोई नहीं मिला तो अपने बच्चे को, छोटे बच्चे को, दामोदर को अपनी कमर पर बांधकर और घोड़े पर सवार होकर किस तरह से वो खुद ही अंग्रेज़ों का मुकाबला करने के लिए निकल पड़ती है, अपने देश को अंग्रेज़ों की गुलामी से बचाने के लिए।
गुड्डे गुड़िया ना उसको भाते भाते उसको बर्छी भाले, बचपन का नाम मनु था, प्यार से कहते लोग छबीली। बच्चों बचपन से ही रानी लक्ष्मीबाई को, जैसे छोटे बच्चों को, छोटी लड़कियों को गुड्डे गुड़ियाओं से खेलना बहुत अच्छा लगता है, लेकिन रानी लक्ष्मीबाई जब वो छोटी थी तो उनको गुड्डे गुड़िया से खेलना अच्छा नहीं लगता था। उनके खिलौने क्या होते थे? भाले, बर्छी, जो कि युद्ध में यूज़ किए जाते हैं, प्रयोग किए जाते हैं, ये सामान उनको बचपन में ही इनसे ही खेलना पसंद था। तो और उनके बचपन का नाम क्या था? मनु। बचपन में उनके पिताजी उन्हें मनु के नाम से बुलाते थे और प्यार से सब लोग उन्हें छबीली कहते थे। तो ये उनके बचपन के नाम थे। तो बच्चों, यहाँ पर इस कविता में बताया गया है कि किस तरह से रानी लक्ष्मीबाई की जो देशभक्ति थी वो किस तरह से एक वीरांगना थी। उन्होंने अपने देश की रक्षा के लिए ही अपने वीरतापूर्वक लड़ाई करते हुए अपने प्राणों की बलि दे दी। तो यहाँ पर हमें रानी लक्ष्मीबाई के बारे में, उनके बारे में जानने के लिए ये कविता बहुत ही सुंदर है। उनके प्रति एक उनकी बात बताई है कि वो किस तरह के व्यक्तित्व वाली थी। Thank you.